Hi everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ bridal glow vitamin C glowing facial, जो कि काफ़ी अच्छा Bridal Facial है। अगर आपके पास भी कोई क्लाइंट आता है तो आप इसको बिल्कुल ये वाला फेशियल आप बिना किसी सेकंड थॉट के दे सकते हैं। और ये काफ़ी इसमें स्टेप हैं, अराउंड टेन स्टेप्स हैं और मैं आप लोगों को STEP BY STEP इसमें बताने वाली हूँ कि किस तरीके से पूरा ये फेशियल होता है। ये फेशियल दूसरे ओ थ्री ओ थ्री प्लस के फेशियल से बहुत अलग है, तो आप लोग इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें कुछ इस तरीके की पैकेजिंग आती है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, और मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूँ कि टेन स्टेप्स हैं। तो स्टार्टिंग हम हमेशा क्लिनजिंग से करते हैं और मैं आपको STEP BY STEP यहाँ पे दिखाती जाऊँगी कि सेकंड स्टेप कौन सा है। और बहुत ही ईजी टू यूज़ है क्योंकि बुकलेट भी आती है जिसको कि देखकर आप बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लिनजिंग से। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा क्योंकि ये जो पूरा स्टेप्स में टेन स्टेप्स दिए हैं और मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया है आप लोगों के लिए, जिससे कि आप लोगों को जो भी ज़रूरत ज़रूरत की चीज़ें हैं वो ज़्यादा समझ में आ जाएँ। क्योंकि अगर आप इस आ, इसको सिंगल फेशियल करने वाले हैं तो कम से कम दो से ढाई घंटा लगेगा, क्योंकि इसमें स्टेप्स बहुत ज़्यादा है, मास्क बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम ऑलरेडी क्लिनजिंग स्टार्ट कर चुके हैं और दो से तीन मिनट आपको क्लिनजिंग करनी है। और क्लिनजिंग में आपको जितने भी हमारे जो नॉर्मल स्टेप्स होते हैं जैसे कि जनरल स्ट्रोक, क्रिस क्रॉस, इसके अलावा टैपिंग करना, अच्छे से आपको दो से तीन मिनट पूरे जो भी चार पांच स्टेप हैं जैसे कि क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, इन सबको आपको रिपीट करना है और दो से तीन मिनट फेस को अच्छे से क्लीन करना है। क्लिनजिंग के बाद आप अच्छे कोई भी टिश्यू से या फिर वेट टिश्यू की हेल्प से आप रिमूव कर सकते हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। मैं आपको स्टार्टिंग से पूरा अच्छे से समझा रही हूँ कि किस तरीके से करना है, तो वीडियो को बड़ा ही ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा स्टेप्स। नाउ सेकंड स्टेप है हमारा स्क्रब का, और इसमें आपको STEP BY STEP पूरा ऑलरेडी दिया हुआ है कि स्टेप सेकंड है और इसको आपको दो से तीन मिनट स्क्रब करना है। इसको अगर जिस जिनको भी आप कर रहे हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि अगर किसी की ड्राई स्किन है तो आप बहुत ज़्यादा स्क्रब ना करें और बहुत ही हल्के हैंड से आपको स्क्रब करना होगा। और यहाँ पर अगर किसी की ऑयली स्किन है तो टी जोन पे अच्छे से स्क्रब करें, जो कि black head and white head, इसके अलावा जो जितना भी you know dead skin हो रही है फेस पर वो रिमूव करने में हेल्प करेगा। इसका जो स्क्रब है ओ थ्री का, वो इसमें ख़ास बात ये है कि एक तो ये विटामिन सी के है जो कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा इफेक्ट देगा। किसी को अगर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है या फिर you know किसी के फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स भी हो रहे हैं तब भी ये फेशियल आप रिकमेंड कर सकते हैं, क्योंकि ये विटामिन सी का फेशियल है। और दो से तीन मिनट आप जितने भी आपको मैंने स्टेप्स यहाँ पे दिखाए हैं, बहुत जल्दी जल्दी इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो मैंने इसके अलावा भी फेशियल के अगर आपको स्टेप्स जानने हैं कि किस तरीके से हमें पूरे STEP BY STEP करना चाहिए तो इसके अलग से मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो वो भी देख सकते हैं। दो से तीन मिनट के स्क्रब के बाद आप अच्छे से इसको रिमूव कर देंगे। इसके बाद आपको ज़रूरत नहीं है कि आप कॉमेडम के यूज़ करें कि अगर किसी को बहुत ज़्यादा black head and white heads की प्रॉब्लम नहीं है तो आप नहीं भी करेंगे कॉमेडम यूज़ तो भी चलेगा।
नेक्स्ट स्टेप है विटामिन सी का टॉनिक। ये आपको इस तरीके से इम्फ्यूल में मिलेगा और ये काफ़ी अच्छा होता है स्किन के लिए, जो कि पेनिट्रेट करता है और आपको इसको बस टैप करना है और एब्जॉर्ब करा देना है स्किन पर और उसके बाद हम मसाज शुरू करेंगे। ये जो टोनर है ये बेसिकली आपके फेस के पीएच लेवल को बैलेंस करेगा और उसके अलावा स्किन को नरिशमेंट देगा। जिनकी ड्राई स्किन होती है उनके लिए टोनर बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। नाउ नेक्स्ट स्टेप है हमारा फोर्थ, जिसमें हम मसाज करने वाले हैं। नाउ नेक्स्ट स्टेप है हमारा फोर्थ, जिसको कि हम करने वाले हैं क्रीम से मसाज। अब आपको यहाँ पे 10 से 15 मिनट मिनट रिलैक्सिंग मसाज देनी है, अपवर्ड स्ट्रोक्स देने हैं, जिससे कि फाइन लाइंस और रिंकल्स में मिनिमाइजेशन होता है। इन स्टेप्स को अगर आपको सिंगल स्टेप्स देखने हैं और किस तरीके से हम STEP BY STEP करते हैं, वो आप मेरा सिंगल वीडियो देख सकते हैं, जिसमें मैंने डमी पे पूरा बताया है कि किस तरीके से मसाज देनी होती है। और यहाँ पर आपको नेक पर, ईयर पर, चिन, आईज़ और फोरहेड सब जगह कवर करेंगे और 10 से 15 मिनट आप मसाज देंगे। जनरल स्ट्रोक से स्टार्ट करेंगे, क्रिस कॉर क्रिस क्रॉस करना होता है आपको, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। इसके अलावा टैपिंग करनी होती है और आप देख सकते हो जैसे कि वीडियो में इस तरीके से आपको, और जो टाइम लिमिट है वो 10 से 15 मिनट होगी। नाउ फिफ्थ स्टेप की है बारी, जो कि है मास्क। मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था कि इसमें मास्क बहुत ज़्यादा है। मसाज तो आपने 10 से 15 मिनट दे दी, उसके बाद आपको मास्क अप्लाई करना है। ये है वाइटनिंग मास्क और इसके बाद आप 10 मिनट तक इसको फेस पर लगा करके छोड़ देंगे और 10 मिनट के बाद आप किसी भी वेट टिश्यू की हेल्प से या फिर वेट टॉवल की हेल्प से रिमूव कर देंगे। नाउ सिक्स्थ और सेवन स्टेप आपको जो हमें मिलता है वो आपको साथ में कंबाइंड करना है। सिक्स्थ और सेवन स्टेप में आपको ये फेशियल पावर मास्क दिया गया है, जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी दिखाया था, और जेल भी दिया है, जिसको कि आप दोनों को जितना भी आपके पाउच में आया है वो सारा आप एक बाउल में निकाल लेंगे और इस जिस तरीके से आप वीडियो में देख रहे हैं, और एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से उसको मिक्स कर लेंगे। देन आपको 10 से 15 मिनट तक, कम से कम 15 मिनट तक आपको ये लगा करके छोड़ना है। ये फेशियल मैंने आपको अपने ऊपर करके दिखाया है और इस फेशियल की खास बात यह है कि इसका जो पैक है ये काफ़ी कूलिंग इफेक्ट देता है। जिनको भी यू नो पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है फेस पर और बहुत ज़्यादा पिंपल्स की प्रॉब्लम है, ये वाला फेशियल बिल्कुल करा सकते हैं विदाउट एनी सेकेंड थॉट। और अगर आपकी शादी है और आप 10 से 15 दिन पहले कोई फेशियल कराने का सोच रहे हैं तो ये Best Facial है। इसका मास्क मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि इसके मास्क में बहुत ज़्यादा कूलिंग इफेक्ट है। तो इसको हम 10 से 15 मिनट तक छोड़ देंगे। नाउ बारी है हमारे एट स्टेप की। नाउ अब ये जो पैक आप रिमूव करेंगे वो कुछ इसी तरीके से करेंगे जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ऐसे कहीं से भी टूटना नहीं चाहिए, बिल्कुल आपको सिंगल मूवमेंट इस तरीके से निकलना चाहिए, तभी इस मास्क का कोई मतलब है, तभी आपका मास्क यानी कि परफेक्ट लगा था। और ये काफ़ी इजीली निकल आता है, देखने में थोड़ा सा टफ लगता है बट जब आप करेंगे तो बहुत ही इजी गोइंग है। नाउ बारी है एट स्टेप की।
एट्थ स्टेप में आपको ये शीट मास्क लगाना होता है पूरे फेस पर, और जिस तरीके से आपने अभी जो पावर मास्क लगाया था उसी तरीके से आप शीट मास्क लगाएंगे, पूरे फेस आईज़ को पूरे, पूरा अच्छे से ढक देंगे। और आप देख सकते हैं कि फेस पे लगाने के बाद हमने ऊपर जो इसकी परत थी वो निकाली है। इसी तरीके से लगाना है। ये जो शीट मास्क है इसमें एड ऑन किया है उन्होंने, जो, अ, ऑलरेडी जो फेशियल्स थे ओ थ्री के उसमें शीट मास्क नहीं आते थे, बट ये वाला जो स्टेप है ये ऐड है। तो ये जो शीट मास्क है वो काफ़ी अच्छा होता है। आफ्टर ये जितने भी हमारे you know massage करने के बाद जितने भी पोर्स ओपन हो गए हैं फेस के वो क्लोज करेगा। उसके अलावा ये काफ़ी ग्लोइंग इफेक्ट देता है। तो अगर आप ऐसा कोई फेशियल ढूंढ रहे हैं कि जो फेशियल आपको ग्लो दे तो ये Best Facial है। नाउ अब है हमारे नाइन्थ स्टेप की बारी। ये है सीरम अगेन, और दो से तीन मिनट तक आप इसको अच्छे से फेस पर लगा करके छोड़ सकते हैं और ये डीपर पेनिट्रेशन देगा, बहुत ज़्यादा नरिशमेंट देगा फेस को आफ्टर this. और नाउ टेंथ स्टेप में आप इसको फिनिश कर सकते हैं इस पूरे फेशियल को। एस पी एफ थर्टी इसकी वाइटनिंग क्रीम है, इसको लगाकर आप छोड़ सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है पूरे फेशियल का कि आप लास्ट में फेशियल के बाद आप अपने क्लाइंट को सन ब्लॉक ज़रूर अप्लाई करें। तो ये था पूरा गाइज आपका ओ थ्री का विटामिन सी का फेशियल जो कि नया आया है मार्केट में। तो मैंने सोचा आप लोगों को बताऊं। अगर आप लोगों को ज़रा सा भी कोई भी कन्फ्यूजन है आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इसी तरीके के पार्लर से रिलेटेड कोर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो करिए। Thank you so very much for watching guys, bye bye, take care.